धार्मिक मान्यताओं के अनुसार जितिया व्रत का संबंध महाभारत काल से जुड़ा हुआ है पौरानिक कथा के अनुसार जब युद्ध में अश्वत्थामा के पिता की मृत्यू हो गई तो वह बहुत क्रोधित हो गया पिता की मृत्यू का बदला लेने के लिए वह पांडवों के शिविर गया और उसने वहाँ जाकर पांच निर्दोश लोगों की हत्या कर दी उसे लगा कि वह पांच लोग पांडव थे लेकिन उसकी इस गलत फहमी की वजह से पांडव जिंदा बच गए जब पांडव अश्वत्थमा के सामने आये तो उसे पता चला कि उसने पांडवों की जगा द्रोपदी के पांच पुत्रों की हत्या कर दी है अर्जुन को जब इस बात का पता चला तो वह बहुत क्रोधित हुए और उन्होंने अश्वत्थमा को बंदी बनाकर उससे दिव्यमनी छीन ली इस बात का बदला लेने के लिए अश्वत्थमा ने अभिम्यू की पतनी उत्तरा के गर्भ में पल रही संतान को मारने की योजना बनाई उसने गर्भ में पल रहे बच्चे को मारने के लिए ब्रहमास्त चलाया जिसकी वजह से उत्तरा का गर्भ नश्ट हो गया लेकिन उस बच्चे का जन लेना आवश्यक था इसलिए भगवान श्री कृष्ण ने उत्तरा के मरे हुए संतान को गर्ब में फिर से जीवित कर दिया उत्तरा का संतान गर्ब में मर कर जीवित हुआ था इसलिए इस व्रत का नाम जीवित पुत्रिका पड़ा तभी से सभी माताएं अपनी संतान की लंबी आयू के लिए इस व्रत को पूरी श्रद्धा से करने लगी